बारह साल पहले अकेली हुई थी, आज भी अकेली हूँ। एंड you know what, अब मुझे अकेले रहने की आदत है।
बदल गई Subhan & Ibaadat की राहें, शुरू हुआ दोनों का नया सफर अपने अपने बच्चों के साथ। सीरियल rabsehaidua की आने वाली कहानी में आने वाला है जबरदस्त ट्रैक, जहां पर कोर्टरूम में Subhan की वजह से टूटेगा इबादत का दिल, लेगी फैसला, छोड़कर जाएगी हमेशा के लिए Subhan को। जी हाँ दोस्तों, कोर्टरूम में लगने वाले हैं इबादत के करेक्टर पर ढेर सारे इल्जाम, जहां पर मन्नत और Subhan जो है कहने वाले हैं कि वाकई में इबादत करेक्टरलेस है। दरअसल यहाँ पर जब अरमान एक्यूजेशंस लगाएगा इबादत के ऊपर तो यहाँ पर इबादत का दिल टूट जाएगा। तो वहीं पर Subhan गुस्सा करते हुए तो नजर आएगा, लेकिन यहाँ पर मन्नत कहने वाली इबादत के सामने कि Subhan तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुमने और मैंने मिलकर ही तो प्लान बनाया था कि हम इबादत के ऊपर ही इल्जाम लगाएंगे। जो सुनकर इबादत के होश उड़ जाते हैं और उसे बहुत बुरा लगता है, क्योंकि इबादत ने फैसला कर लिया होता है कि अगर Subhan कोर्ट रूम में उसके अगेंस्ट जाएगा तो वो हमेशा के लिए Subhan से अपना रिश्ता खत्म कर देगी, और ऐसा ही होता भी है। इबादत हमेशा के लिए Subhan से अपना रिश्ता खत्म करके जाने वाली है, लेकिन वही पता चलने वाला है इबादत को कि वो प्रेग्नेंट है, जिसके बाद अब इबादत लेगी बड़ा फैसला कि वो हमेशा के लिए Subhan को भूल जाएगी और शुरू करेगी अकेले ही नया सफर। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जब इबादत अपने बच्चे के साथ लौट कर आएगी तो वो देखने वाली है कि Subhan के पास भी एक बच्चा है जो कि Subhan और मन्नत का ही होगा, लेकिन ये Subhan और मन्नत का बच्चा नहीं होने वाला है, बल्कि उन्होंने अडॉप्ट किया होगा। और इसी गलतफहमी के चलते इबादत और Subhan के बीच में बहुत बड़ी दीवार खड़ी हो जाए, क्योंकि यहाँ पर जो Subhan है वो इबादत से माफी मांगने के लिए उसे ढूंढता है, खोजता है सालों तक, लेकिन उसे इबादत कहीं नहीं मिलती है, जिसके चलते इबादत भी हमेशा के लिए Subhan की लाइफ से आउट हो जाते हैं। तो वहीं Subhan भी इबादत को भुलाने लगता है, लेकिन जब किस्मत लाएगी इन्हें फिर से एक दूसरे के आमने सामने, तो भाई बहुत सारा ड्रामा होने वाला है। अब देखना कहानी में बहुत ही मजेदार होने वाला है कि क्या सालों बाद इबादत और Subhan एक हो पाएंगे, क्या इनका प्यार इन्हें एक करीब ला पा-, क्या इनका प्यार इन्हें करीब ला पाएगा। हमें कमेंट की शेयर करें। ऐसी टीवी की लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।